दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पे बात करने वाले हैं कि e kalyan scholarship के बारे। यहाँ पर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर दोस्तों फाइनल अप्रूव करने में और दोस्तों पेमेंट मिलने में यानी कि पैसा मिलने तक का कितना समय लगता है। दोस्तों बहुत सारे लोग यही चीज़ पूछ रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं कि भाई मेरा कॉलेज अप्रूव हो गया है और कितना समय लगेगा। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मेरा कॉलेज अप्रूव नहीं हुआ है और कितना समय लगेगा कि अप्रूव होगा ताकि मेरे को पैसा मिलेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूं, तो इस वीडियो का आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हर बार की तरह इस बार भी बोलूँगा कि चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको e kalyan से रिलेटेड हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाता है। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि अगर दोस्तों आपने फाइनल सबमिट कर दिया है यानी कि online apply कर दिया है, उसके बाद दोस्तों अगर अभी तक आपका कॉलेज वेरीफाई नहीं हुआ है, नॉट वेरीफाई बाय कॉलेज लिखा रहा है, तो दोस्तों आप एक बार कॉलेज में जाके ज़रूर से ज़रूर बात कर लें, क्योंकि अभी तक दोस्तों कॉलेज वेरीफाई करने का समय ख़त्म होते जा रहा है। अगर दोस्तों अभी तक आपका कॉलेज वेरीफाई नहीं किया है तो आपका लेट हो रहा है, क्योंकि दोस्तों आपको कॉलेज को बोलना है कि मेरा online apply किया गया है e kalyan में, जल्दी से जल्दी वेरीफाई कर दो। क्योंकि दोस्तों अगर आपका कॉलेज वेरीफाई अभी तक नहीं है तो अगला प्रोसेस नहीं होगा, यानी कि डीएनओ भी नहीं जाएगा। इसलिए आपको कॉलेज को बोलना है अगर आपका कॉलेज वेरीफाई नहीं है तो। कॉलेज में जैसा ही बोलते हो तो आपको एक दो दिन के अंदर में या तो उसी टाइम में अप्रूव कर दिया जाएगा। ये था दोस्तों कॉलेज का प्रोसेस। जब तक आपका कॉलेज अप्रूव नहीं करेगा आगे का प्रोसेस यहाँ पे नहीं होने वाला है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही कॉलेज का वेरीफाई हो जाता है उसके बाद दोस्तों डीएनओ के पास चला जाता है। डीएनओ के पास अगर दोस्तों आपका चला गया है, डीएनओ पेंडिंग दिखा रहा है या तो नॉट वेरीफाई बाय डीएनओ दिखा रहा है, तो दोस्तों आपको वेट करना है कम से कम पंद्रह दिन। पंद्रह दिन का दोस्तों टाइम लगता है डीएनओ के लिए। अगर दोस्तों पंद्रह दिन से ज़्यादा हो चुका है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा नहीं होता है, दो तीन दिन में ही अप्रूव हो जाता है। उसके बाद दोस्तों पंद्रह दिन के अंदर में आपका डीएनओ भी अप्रूव कर देता है। उसके बाद दोस्तों आपका डीएलसी के पास चला जाता है। उसके बाद दोस्तों आपका तुरंत से तुरंत दस दिन के अंदर में अप्रूव हो जाता है। यानी कि दोस्तों फाइनल अप्रूव करने में कहा जाए तो कम से कम दोस्तों बीस से पच्चीस दिन लग जाता है। लेकिन सबसे मेन चीज़ है दोस्तों कॉलेज वेरीफाई। जब तक कॉलेज वेरीफाई नहीं होगा अगला प्रोसेस नहीं बढ़ेगा। इसलिए दोस्तों अभी अभी तक आपका कॉलेज वेरीफाई नहीं हुआ है तो आप अपने कॉलेज में बोले कि वेरीफाई नहीं हुआ है अभी तक बोल के, अगर दोस्तों कॉलेज वाला वेरीफाई कर देता है तो कम से कम आपका दोस्तों यहाँ पे दस से पंद्रह दिन के अंदर में ही आपका वेरीफाई हो जाएगा। तो दोस्तों यही प्रोसेस था, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका कॉलेज वेरीफाई नहीं है तो आपको कॉलेज में बोलना है, वो कॉलेज वेरीफाई कर दिया, अप्रूव कर दिया, मतलब दोस्तों आपका पंद्रह से बीस दिन के अंदर में फाइनल अप्रूव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों फाइनल अप्रूव होने के बाद नेक्स्ट पंद्रह दिन वेट करें, आपके बैंक खाता में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन दोस्तों बहुत सारे जिला में फाइनल अप्रूव करने के बाद भी पेमेंट नहीं मिलता है, तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन वेट करें, मतलब दोस्तों दो महीना का समय वेट करें, आपका ज़रूर से ज़रूर आपके बैंक खाता में पैसा मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में यही चीज़ आपको जानकारी देना था। जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करना। और कोई भी problem है, कुछ भी पूछना चाहते हो तो मुझे Instagram में फॉलो करके मैसेज करना, डायरेक्टली दोस्तों आप मुझे कॉल पर भी बात कर सकते हो। इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।